Hello friends, welcome back to my channel. मैं मनीषा और आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि आप घर पे ही किस तरीके से चावल से फेशियल करके आप अपने चेहरे को सुंदर गोरा बेदाग बना सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इस फेशियल को किस तरीके से करना है। सबसे पहले आप अपने फेस को क्लीन कर लें। इसके लिए कच्चा दूध लेना है, उसमें रुई को डिप करके इस तरीके से अपने पूरे फेस को क्लीन कर लें। दूध स्किन को अच्छे से क्लीन करता है, साथ ही फेस पर से दाग धब्बे को भी रिमूव करता है। इसके बाद बनाना है स्क्रब। इसके लिए मैंने यहाँ पे दो चम्मच चावल का आटा लिया है, उसमें मैं एक चम्मच शहद ऐड कर रही हूँ। इसके बाद हम इसमें दही ऐड करेंगे और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। शहद में एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुण होता है जो पिंपल और एक्ने को दूर करने में हेल्प करता है। इसके यूज से फेस पर नेचुरल ग्लो आता है। इस स्क्रब को अपने फेस पे अप्लाई करना है। इसे लगाने के बाद तीन से चार मिनट तक धीरे धीरे स्क्रब करें। दही में लैक्टिक एसिड पाया जाता है जो स्किन को ब्राइट और हेल्दी बनाता है। इसके यूज से स्किन ग्लोइंग होती है। स्क्रब कर लेने के बाद इसे ठंडे पानी से वॉश कर लेना है। इसके बाद हम लास्ट में बनाएंगे पैक। इसके लिए मैंने आधा घंटा पहले चावल को भिगो के रख दिया था पानी में और ये सॉफ्ट हो गया है, तो इसे हम मिक्सी जार में डाल के इसका पेस्ट तैयार करेंगे। चावल से फेशियल करने पे स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाता है। स्क्रब कर लेने के बाद हम फेस पैक बनाएंगे। इसके लिए तीन चम्मच चावल का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे कॉर्नफ्लोर यानी कि मक्के का आटा। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह पे मैदा भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद इसमें आधा चम्मच एलोवेरा जेल ऐड करेंगे। चावल के यूज से स्किन फेयर होती है या टैनिंग की प्रॉब्लम को भी दूर करता है, स्किन को सॉफ्ट और ग्लोइंग बनाता है। इसके बाद इसे अपने फेस पे अप्लाई करना है। इसे अपने पूरे फेस पे अच्छे से लगा लें। लगाने के बाद इसे ड्राई होने के लिए रहने देंगे। जब यह ड्राई हो जाए तब इसे ठंडे पानी से वॉश कर लें। इसे आपको वीक में एक बार करना है। ऐसा करने से आपकी स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा, साथ ही साथ स्किन फेयर, ग्लोइंग और हेल्दी बनेगी। तो आप इसे ज़रूर करें।